चंदन को केसर के साथ घесь कर इसका लेप माते पर लगाने से सिर, नेत्र और मस्तिक्ष को सीतलता सान्ती और उरजा मिलती है नाक से रक्ट गिरना बंद हो जाता है और सिरदर्द दूर हो जाता है यदि बच्चे को सर्दी हो जाए तो केसर की एक दो पंखुडी दो चार बून दूद के साथ अच्छी तरह से घोट ले ताकि केसर दूद में घूल जाए इसे एक चमच दूद में मिलाकर सुबह साम पिलाएं माथे नाक छाती वा पीट पर लगाने के लिए केसर जाएफल वा लोंग का लेप पानी में बनाएं और रात को सोते समय लेप करें क्रीमी नश्ट करने के लिए केसर वा कपूर आधी आधी रत्ती रख ले डाल कर दो चार भून दूद टपका कर घोटे और एक चमच दूद में मिलाकर बच्चे को दो तीन दिन तक पिलाएं बच्चे को बार बार पतले दस लगने को अतिसार होना कहते हैं बच्चों को पतले दस लगने पर केसर की एक दो पंखुडी रख ले और खरल में डाल कर दो तीन बूंद पानी टपका कर घोट लीजिए अलग पत्थर पर पानी के साथ जाइफल, आम की गुठली, सौट और बच बराबर बार घिसे और इस लेप को केसर में मिला ले इससे एक चमच पानी में मिला कर सिशू को पिला दे या सुबह साम दे